है लोग गाइस तर्म बात करने वाले हैं आई एक्स के बारे में इस कम्पनी को लेकर एक बहुती बड़ी खबर जिसके वादे से कम्पनी के शेर में और भी और गिरावट आज़कती है ये कम्पनी के शेर में क्या 50 रुपे या 500 रुपे कौन सा टार्गेट अच्छी हो सकता है इस कम्पनी के अंदर वह भी डिसकेस करेंगे तो वीडियो को ज़रू सांतर देखते रहें ना सबसे पहले आई एक्स की बात करें ये कम्पनी को लेकर एक बहुती बड़ी खबर निकल के आई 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 एकस आप लोगों को पता ही होगा कि अर मोनोपॉली है इलेक्रिक सेक्टर के अरे इंट्रिश्प देने जारी है इस कमपनी की मोनोपॉली छींड जा सकती है क्या सीन्या पूरा सीन आप लोगों www. ShoutТom गया का रीए र Bennett यह से से handle एक समय में तीज्री एक प्वार एक्ष्चेंज को आने जा रही है इसी मार्केट के अंदर कंपनी का क्या नाम है तो मैं का नाम है हिंदुस्तान पावर एक्षेंज और यह यहाँ पर से इंडिया के अंदर यह तीसरी बड़ी कंपनी हो जाएगी तीसरी कंपनी हो जाएगी जो पावर सेक्टर के अंदर पावर एक्षेंज सेक्टर के अंदर काम करेगी और इस कंपनी का यहाँ पर फाइनल अपरूल भी मिल चुका है, electricity commission board के द्वारा, central electricity commission board के द्वारा, तो यही एक सबसे बड़ा reason है, इसकी वज़ए से पिछले कई समय से company के share में गिरावट आ रही है, और normally हमें आप लोगों को, या हम retail investor को बहुत ज्यादा, बात में पता चलता है, कोई भी company के share में गिरावट आ जाती है, उसके बात में, तो बड़े investors अल्रेडी निकल चुके है, और अभी यहाँ पर से क्या scene है, आप लोगों को मैं पूरा scene समझाता हूँ, FIS and DIs का आप लोग जैसे data देखोगे, तो उसके अंदर पता चलेगा, क्यार FIS and DIs, दूनों की यहाँ आप बात करें, एक समय पर 35-34% के पर 36% के आसपीस की holding दी, और उनकी holding लगातार कम हुई है, ठीक है, लगातार कम हुई है, और यहाँ पर पिछले कुछ time में दो, और इन्हों ने आपर क्या किया, नेचे के levels के उपर खरीदा, उपर के levels के उपर बेच कर निकल रहा है, और public को यहाँ पर से लगातार माल चि ही कक हुआ है, आई एकक का शेर्ख और यहाँ अपर से, आप लोगों के आराउंड देखने को मिल जाता ए अभी कि यहाँ परультат प्राइसंप्रायज ह्यमतार है 151, तो वो दो हजार में ही खरीदेंगे उसका यहां पर आप लोग 5,000 रुपे देखन नहीं आओ गे तो वैसे ही है यहां पर से स्टॉक मार्केट मेरे भी एक कमपनी की कोई वैल्यू होती है उसी प्रेस की ओपर खरीदा जाता है वरना है आपर से नुकसान होता है देखो वही चीज़ यहां पर होती जा रही है पहले यहां पर से क्या हुआ कंपनी के शिर को 220-250 रुपे पहुचा आगया उसके बाद कंपनी के शिर का पी हां पतब मैंने बूला था इस कंपनी के शिर में अभी इंवेस्मिन मत करना हमारे दिरे दिरे करके जो इस कंपनी का एवरेज पी है न हो यहां पर से उसी के आसपास अभी कंपनी का शिर आता हुआ नजर आ रहा है और आने वाले समय में मेरे को ऐसा लगता है 30 से लेकर 35 का पी जब तक अचीव नहीं हो जाता है तब तक यह कंपनी के शिर में घिरावट आ यार इस कंपनी को लेकर पहले यहां पर से अच्छा घसा लग रहा था कि अच्छा परफोंस करेगी कंपनी न अच्छा परफोंस भी किया पर मैंने परसले इस कंपनी के शिर को कभी भी नहीं खरीदा था कभी भी नहीं आज तक एक बार भी मैंने इस कंपनी के शिर को खरी दिन फाइदा मिल रहा होगा मैंने हाँ पर जिस लिवल से रेकमेंडेशन किया ना उस लिवल से ता आज भी वह प्रॉफिटेबल ही होंगे ठीक है तो यह बहुत ही ज़दा अच्छी ख़बर है बाकिया जो वीडियो पसंद आए तो लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना अने वाले समय में थोड़ा टाइम लेगेगा उससे पहले कपनी का शिरेक दो बार बांस बैक लगा सकता है ता आप लोग तब निकल सकते हो वाकी इन्वेस्टेड हो तो लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुला गुडबाय लफ गुडबाय फिर में ते नेक्स बेगेगे भी गुडबाय